Hello everyone, welcome to my YouTube channel JK Tutorial. Students, हम कर रहे थे क्लास टेंथ की साइंस का chapter third, that is metals and Non-Metals. इसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं topic corrosion and its prevention. उसके पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना भूलें। So let us start corrosion. तो आपने पढ़ा है चैप्टर फर्स्ट में भी हमने डिस्कस किया था कोरोजन के बारे में। तो वहाँ पे हमने देखा था कि जो सिल्वर के आर्टिकल्स हो जा होते हैं वो ब्लैक हो जाते हैं कुछ समय बाद जब उन्हें हम एक्सपोज खुले में छोड़ देते हैं एयर में। सिल्वर के आर्टिकल जो होते हैं वो रिएक्ट करते हैं किसके साथ, सल्फ़र के साथ। जो सल्फ़र आपका कहाँ पे प्रेजेंट होता है, एयर में, और एक कोटिंग बनाता है किसकी, सिल्वर सल्फाइड की। याद रखिए जो सिल्वर के आर्टिकल होते हैं वो वहाँ से सिल्वर जो है वो रिएक्ट करता है सल्फ़र के साथ जो कहाँ पे प्रेजेंट होता है एयर में, और एक कोटिंग बनाता है किसकी, सिल्वर सल्फाइड, सल्फाइड की। सिल्वर ब्लैक हो जाता है जब ये कोटिंग बनती है। उसी तरह जब कॉपर रिएक्ट करता है मॉइस्ट कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जो एयर में प्रेजेंट होता है, तो धीरे धीरे जो उसकी शाइनी ब्राउन सरफेस है ना वो लूज़ हो जाती है, तो उसके ऊपर कोटिंग आ जाती है ग्रीन कलर की। ये जो ग्रीन कोटिंग आती है ये क्या है, सब्सटेंस होता है जो बेसिक कॉपर कार्बोनेट होता है। मीन्स जब कॉपर आपका रिएक्ट करता है मॉइस्ट कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, तो जो ग्रीन कलर की कोटिंग बनती है वो कौन सा कंपाउंड बनता है आपका, कॉपर कार्बोनेट बनता है। वैसे ही जब आयरन को आप खुले में छोड़ देते हो मॉइस्ट एयर में, तो थोड़े समय के बाद उसके ऊपर भी कोटिंग आ जाती है ब्राउन सी फ्लेकी सब्सटेंस की, जिसे हम क्या कहते हैं, रस्ट कहते हैं। आयरन के ऊपर जो कोटिंग आती है उसे हम रस्ट कहते हैं। चलिए फाइंड करते हैं कंडीशन, कौन सी कंडीशन है जिसके कारण क्या होता है, रस्टिंग जो होती है, रस्टिंग की प्रोसेस होती है, आयरन जो रस्ट कैसे होता है। उसके लिए आपको यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है, एक्टिविटी 3.14। इसमें आपने क्या करना है, थ्री टेस्ट ट्यूब लेनी है और उनमें क्या रखना है, क्लीन आयरन नेल्स रखने हैं हर एक में। देखिए ए टेस्ट ट्यूब में भी रखी हैं, बी में भी रखी हैं और सी में भी रखी हैं। लेबल कर दीजिए इनको ए, बी और सी। और क्या करना है, टेस्ट ट्यूब ए में क्या करना है, वाटर डालना है आपने और उसको कॉक ऊपर से बंद कर देना है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे वाटर डाला है और ऊपर से यहाँ पे कॉक के साथ बंद किया हुआ है। फिर क्या करना है, बॉयल्ड डिस्टिल्ड वाटर डालना है आपने किसमें, टेस्ट ट्यूब बी में, और साथ में उसमें वन एम एल तक क्या डालना है, कॉक ऑयल डालना है, जैसे कि यहाँ पे डालना है और ऊपर से आपने इसका कॉक मतलब ढक्कन बंद कर देना है। ऑयल जो है वो फ्लोट करेगा, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है पानी के ऊपर फ्लोट करेगा और प्रिवेंट करेगा एयर को कि वो डिज़ोल्व ना हो वाटर के साथ। मीन्स वो जो ऊपर एयर है इसके अंदर वो मिक्सअप ना हो किसके साथ, जो वाटर प्रेजेंट है टेस्ट ट्यूब के अंदर।
अब आपने क्या करना है, कुछ एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड जो है वो आपने डाल देना है किसमें, टेस्ट ट्यूब सी में। ये है एनहाइड्रस। एनहाइड्रस का मतलब होता है जो जिसमें आपका वाटर नहीं होता। हाइड्रस होगा तो वाटर होगा, एनहाइड्रस होगा तो वाटर नहीं होगा। ये कैल्शियम क्लोराइड बिल्कुल ड्राई होगा, इसमें डालना है और ऊपर से क्या करना है, कॉक के साथ बंद कर देना है। अगर आप मतलब ताकि अगर ड्राई एयर है अंदर तो है, ठीक है, क्लोराइड जो है वो ऑब्जर्व कर सकता है मॉइस्चर अगर होगा तो, अगर इस एयर में मॉइस्चर है तो वो वहाँ से ऑब्जर्व कर सकता है, अदरवाइज़ ये जो आपका एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड है बिल्कुल ड्राई है। अब आपने क्या करना है, इन टेस्ट ट्यूब को छोड़ देना है थोड़े दिन के लिए, उसके बाद ऑब्जर्व करना है, ठीक है। तो जब आप ये ऑब्जर्व करोगे कि आयरन नेल जो है वो टेस्ट ट्यूब ए में वो रस्ट हो गया होगा, उनको रस्टिंग, उनकी रस्टिंग हो गई होगी, ब्राउन सा कलर आ जाता है, लेकिन ये रस्ट नहीं, रस्टिंग नहीं होगी ना ही बी में और ना ही सी में। याद रखिए रस्टिंग की प्रोसेस जो होगी सिर्फ आयरन नेल कहाँ पे रस्ट होंगे, only in test tube A में। बी और सी की जो आयरन नेल है वो आपकी उनको क्या रस्ट नहीं हुआ होगा। टेस्ट ट्यूब ए में नेल्स को हमने एक्सपोज खुला छोड़ा था, वहाँ पे एयर भी थी और वाटर भी था, उनका आपस में रिएक्शन था एयर और वाटर का। तो टेस्ट ट्यूब बी में जो नेल्स थे वहाँ पे हमने खुला छोड़ा था सिर्फ पानी में, लेकिन वहाँ पे एयर नहीं थी। वो जो नेल्स थे टेस्ट ट्यूब सी में आपने उनको ड्राई एयर में छोड़ा था, वहाँ पे पानी नहीं था। याद रखिए रस्टिंग सिर्फ वहाँ पे हुई है, यहाँ पे वाटर और एयर दोनों थे। जहाँ पे ओनली वाटर था या जहाँ पे ओनली एयर थी वहाँ पे रस्टिंग नहीं हुई। तो ये हमें क्या बताती है कि कौन सी कंडीशन होती है जिसमें आयरन के आर्टिकल की रस्टिंग होती है। तो कौन सी कंडीशन, दोनों चीज़ें होती हैं, वाटर भी होता है और एयर भी होता है, जिसके कारण आयरन की क्या होती है, रस्टिंग होती है। अब हम देखेंगे ये रस्टिंग या जिसको हम करोजन भी बोलते हैं, इससे हम कैसे प्रिवेंट करेंगे, कैसे हम इससे बचाव कर सकते हैं। जो रस्टिंग होती है आयरन की उसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं पेंटिंग करने से, ऑयलिंग करने से, ग्रीजिंग करने से, गैल्वनाइजिंग करने से, क्रोम प्लेटिंग करने से, एंडाइजिंग या अलॉय बनाने से। ये सभी मेथड किससे, किसके हैं, रस्टिंग से प्रिवेंट करने के या करोजन से प्रिवेंशन के। गैल्वनाइजेशन एक मेथड होता है जिसमें प्रोटेक्ट करते हैं हम स्टील और आयरन को कहाँ से, रस्टिंग से। वो कैसे करते हैं, कोटिंग करते हैं उनमें थिन लेयर किसकी, जिंक की। गैल्वनाइजेशन मेथड में क्या करते हैं हम, कौन कौन से स्टील और आयरन को रस्टिंग से प्रिवेंट करते हैं, उसके हम कोट ऊपर हम कोटिंग करते हैं, थिन लेयर चढ़ाते हैं जिंक की, और जो गैल्वनाइज आर्टिकल है उसको प्रोटेक्ट किया जाता है रस्टिंग से। अगर जिंक कोटिंग को ब्रेकअप ब्रेक भी हो जाएगी ना तब भी वो उसको प्रिवेंट करता रहेगा। आप क्या इसका रीज़न बता सकते हैं? मीन्स अब हमने बताया आपको कि स्टील और आयरन की रस्टिंग रोकने के लिए हम उसके ऊपर थिन लेयर चढ़ाते हैं जिंक की। वो जो गैल्वनाइज आर्टिकल जो हमें मिला, चाहे वो स्टील का था चाहे वो आयरन का था, तो ये मत चाहे रस्टिंग इसकी तब भी प्रोटेक्ट होती रहेगी, चाहे जिंक की कोटिंग जो है इसके ऊपर से उतर जाए, ब्रेक हो जाए। तो आप ये रीज़न बता सकते हैं ऐसा कि अब जिंक की कोटिंग तो हट गई है तो रस्टिंग को कैसे वो प्रिवेंट कर रहा है?
ठीक है, तो एलोइंग भी एक बहुत अच्छा मेथड है। एक तो मैं गैल्वनाइजेशन का मेथड बताया, दूसरा मेथड है एलोइंग का। एलोइंग क्या करता है, इम्प्रूव करता है प्रॉपर्टीज़ किसकी, मटीरियल मेटल की, सॉरी। एलोइंग एक बहुत अच्छा मेथड है इम्प्रूव करने का प्रॉपर्टी मेटल की। हम यहाँ पे क्या करते हैं, डिज़ायर्ड प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं मैथ इस मेथड से हम वो जो हमें मतलब मेटल में चाहिए वो डिज़ायर्ड प्रॉपर्टी हमें इस मेथड से मिल जाती हैं। एग्जाम्पल है जैसे आयरन जो है वो ज़्यादातर यूज़ किया जाने वाला मेटल है, लेकिन ये प्योर स्टेट में यूज़ नहीं किया जाता क्योंकि आयरन जो होता है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है और स्ट्रेच हो जाता है ईज़िली जब उसे हम गर्म करते हैं। जब भी आयरन को हॉट किया जाता है वो क्या हो जाता है, बहुत सॉफ्ट हो जाता है और स्ट्रेच हो जाता है। लेकिन अगर हम इसमें मिक्स कर दें स्मॉल अमाउंट किसका, कार्बन का, स्मॉल, देखिए हंड्रेड परसेंट में zero point zero five percent, तो वो क्या हो जाता है, हार्ड भी हो जाता है और स्ट्रॉन्ग भी हो जाता है। तो आयरन को जब हम मिक्स करते हैं निकल और क्रोमियम में तो हमें क्या मिलता है, स्टेनलेस स्टील मिलता है, जो हार्ड भी होता है और जिसकी रस्टिंग भी नहीं होती। तो इसलिए आयरन को मिक्स किया जाता है दूसरे सब्सटेंस के साथ, उसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज किया जाता है। इनफैक्ट की प्रॉपर्टी किसी भी मेटल की हम चेंज कर सकते हैं जब हम उसे मिक्स करते हैं किसी दूसरे सब्सटेंस के साथ। सब्सटेंस जो हम ऐड कर रहे हैं वो मेटल भी हो सकता है, नॉन मेटल भी हो सकता है। तो इसका मतलब एलॉय हमारा क्या हो गया, वो एक होमोजेनियस मिक्सचर हो गया। दो या दो से ज़्यादा मेटल का भी बोल सकते हो, मेटल एंड नॉन मेटल का भी बोल सकते हो। इसको हम प्रिपेयर कैसे करते हैं, फर्स्टली हम क्या करते हैं, मेल्ट करते हैं अपने प्राइमरी मेटल को, उसके बाद डिज़ोल्व करते हैं अदर एलिमेंट को उसके बीच में, वो भी डेफिनेट प्रोपोर्शन में मात्रा रखी होती है कि किस मेटल में कितना ऐड करना है। उसके बाद उसे कूल किया जाता है रूम टेम्परेचर पे। और अगर ये मेटल की बात चल रही है, अगर आपका मेटल मरकरी हो तो एलॉय को हम बोलते हैं एमलगम। मीन्स अगर मेटल जो हम यूज़ कर रहे हैं, जिसके एलॉय बना रहे हैं, अगर वो हम वहाँ पे किसका यूज़ कर रहे हैं, मेटल का, मरकरी का, तो ऐसे एलॉय को हम बोलते हैं एमलगम। जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है और मेल्टिंग पॉइंट होता है एलॉय का, वो बहुत कम होता है प्योर मेटल के कंपैरिजन में। जैसे एग्जांपल है, जैसे ब्रास जो होता है, ब्रास एलॉय होता है कॉपर और जिंक का, ब्रॉन्ज जो है वो एलॉय है कॉपर और टिन का, और ये गुड कंडक्टर नहीं होते इलेक्ट्रिसिटी के। जबकि कॉपर जो है, देखिए दोनों में कॉपर यूज़ हुआ है, ब्रॉन्ज में भी हुआ है, ब्रॉन्ज में भी हुआ है, लेकिन ये दोनों के दोनों गुड कंडक्टर नहीं है इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन बने किससे हैं, कॉपर से बने हैं। और कॉपर को हम यूज़ करते हैं क्या बनाने के लिए, इलेक्ट्रिक सर्किट। कॉपर तो आपका गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, तो यहाँ से हम देखा जाता है कि ये इनकी कंडक्टिविटी जो है कितनी लो हो जाती है एलॉय बनाने में।
सॉल्डर जो होता है ये भी एक एलॉय है लेड और टिन का बना हुआ। इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होता है और उसको यूज़ किया जाता है वेल्ड करने के लिए इलेक्ट्रिकल वायर्स को। सॉल्डर को किस लिए यूज़ किया जाता है? वेल्डिंग जो करते हो ना आप इलेक्ट्रिकल चीज़ों की, उसमें इसी का यूज़ किया जाता है। तो ये थे हमारा आज का topic corrosion and its prevention. अगर आपको अच्छे से समझ आ गया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे जो लेटेस्ट वीडियो हैं वो टाइम टू टाइम मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।